देखो ये क्वेश्चन करना है, prove that minimum radius vector of curve is of length A plus B. देखो मिनिमम रेडियस वेक्टर, देखो ध्यान दो, जैसे इसने टर्म यूज किया है रेडियस वेक्टर, देखो ये क्या होता है। देखो क्या होता है, जैसे मान लिया मैंने एक कर्व बना लिया, ठीक, इस पर एक पॉइंट P ले लिया। देखो अगर हम ओरिजिन को इससे मिला दें तो इसी को कहा जाता है रेडियस वेक्टर। जैसे यहां पर अगर हम एक पॉइंट ले लें कर्व के ऊपर, ओरिजिन को उससे मिला दें तो देखो इसी को कहते हैं रेडियस वेक्टर आर, ठीक है, इसको आर कहते हैं, है ना। देखो एक काम किया जाए, इसको इससे मिलाया जाए, ये एंगल अगर थीटा है, देखो ये हो जाएगा आर कॉस थीटा और देखो ये हो जाएगा आर साइन थीटा, ध्यान दीजिए, ठीक है। अगर इस डिस्टेंस को मैंने आर मान लिया, इसको थीटा मान लिया, कॉस का यूज करेंगे तो बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो ये हो जाएगा आर कॉस थीटा, ये हो जाएगा आर साइन थीटा। देखो यहां से P के कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे क्या, R cos theta R sine theta. ये हमारे देखो P के कोऑर्डिनेट्स आ गए, है ना। अब देखो P पॉइंट कहाँ है, P पॉइंट इस कर्व पर है, तो P पॉइंट इसको सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो इसको लिखो, एक्चुअली क्या है, लाइट चली गई है, कोई दिक्कत है लाइट में, तो अभी जरा लाइट को मैं सही करता हूँ, फिर आगे बात करता हूँ। यहाँ तक लिखो पहले सब बच्चे इसको जरा, पहले आगे बताता हूँ मैं आपको अभी इस क्वेश्चन को।